हराई लावलीईज मैं हूँ आर जे महक और आज मैं आपके साथ एक मेकप चैलेंज शेयर कर रहे हूँ यह मेकप चैलेंज निकी टुटोरील्स ने स्टार्ट किया जिसमें आपको आपके नाम के और सरनेम के इनिशियल्स है और लुक यानि कि मेरा नाम है महक तो M और शास्त्री यानि कि S तो मुझे गूगल में जाके टाइप करना है M S Look और जो पहले इमेज आएगी उसमें जो भी Shades या Colors होंगे उससे related मुझे करना है Makeup Look आइशेरों से हम करेंगे Makeup की शुरुआत और मेरे पास है Swiss Beauty Cover Studio जिसने से मैं अपलाई करूँगी ये शुरुड़ Nelf Compact Powder से मैं थोड़ा सा सेट करूँगी और Smoky Eye से पहले मैं अपलाई कर रही हूँ Sugar का actually ये blush है लेकिन ये बहुत ही अच्छा transition shade बन सकता है अब मैं एक flat brush के साथ अपलाई करूँगी Black eyeshadow और मेरे पास ये eyeshadow palette है from Freedom Pro 12 Dreamcatcher और आउटर वी पर मैं ज्यादा focus करूँगी और Steel 80 Colors Eyeshadow Palette से मैं ये silver इसे pick up करूँगी सेम brush के साथ wet tissue से इसे clean कर लिया है और अब हम अच्छे से सब कुछ blend कर लेंगे एंड में थोड़ा सा और black eyeshadow फिर से लेंगे पर अपर लेश लाइन पर आई लाइनर अपलाई कर रही है मैं अब अपलाई कर रही हूँ एसेंस आई लव एक्स्ट्रीम मस्कारा तो मैं आपको इसी तरीके से इस साइट भी आई मेकप करके फिर से मिल रही हूँ और आप अपलाई कर रही हूँ कलर बार परफेक्ट मैच प्राइमर और अब मैं अपलाई कर रही हूँ अलिविया लिक्विट फांडेशन सैटिन फिनिश मेरा शेड है टू आप देख रहूंगे मैंने लोवा लैश लाइन पर अभी कुछ भी नहीं किया है क्योंकि मैं अभी फांडेशन अपलाई कर रहे हूँ कंसीलर लगाऊंगी इससे सेट करूंगे तो मुझे डर है कि वो कहीं खराब न हो जाए तो मैं एंड में करूंगी आप चाहे तो पहले कर सकते हैं अब मैं स्विस्स ब्यूटी का वही पैलेट के साथ कंसीलर अपलाई करूंगी तो मैं सिग्मा का वही जो एफ सेवेंटी नाइन कंसीलर ब्रश है इसे ब्लेंड कर लूँगी मैं इस कंसीलर को सेट कर रही हूँ अब मैं यह नेल्फ पावडर से फावनेशन सेट कर लूँगी अब मैं एक फ्लैट ब्रश के साथ लोवर लेश लाइन पे यह ब्लैक आईशेडो अपलाई करूंगी अब मैं फिल करूंगी ब्रावस को सिग्मा ब्राव पावडर मीडियम ब्राउण मैं सीवाना कलर्स ब्रॉंज प्रोफेशनल मेरा शेड है जीरो टू जिससे मैं करूंगी कॉंटोरिंग और मेरे पास है बेक कबू की सिग्मा गा एफ एटी नाइन ब्राश और हाइलाइटर के लिए मैं यूज कर रही हूँ सिवाना कलर्स ब्रॉंज कॉंटो एन हाइलाइट मेरा शेड है जीरो फोर बहुत ही वर्सिटाइल है देखिए एक ही शेड में इतने सारे शेड्स आपको मिल जाएंगे मैं फिल्हाल ये शेड यूज कर रही हूँ से लिप्स पर अपलाई कर रहे हूँ ये मेरे लिए सबसे बड़ा स्टेप होगा लाइफ का पर चैलेंज है तो चैलेंज है ओभाई गाड़ ये वी क्या करती है मैंने और उसके बाद ऐसे ही मैंने black lipstick remove करके red lipstick के साथ मैं आपको दिखाना चाहती थी कि ये look कैसा लगता है I hope कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा थोड़ा सा मैंने experiment किया है specially lipstick के साथ जो इतनी dark lipstick मैंने आज तक अपलाई नहीं करी है तो ये मेरे लिए भी बहुत ही नया है तो I hope कि आपको पसंद आया होगा और helpful भी रहा होगा आपके comments, आपके suggestions, requests मुझे भेज़ते रहेगा और मेरे सारे social media, Facebook, Instagram, Twitter और Ropozo app पे मुझे follow करते रहेगा as Arshemahek So thanks for watching my video, bye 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 So thanks for watching my video, bye